इस वीडियो में बात करने वाली हूं एक्सपेक्टेड कट आफ के बारे में जो की कि CSI net December 2022 and June 2023 के लिए मैं प्रेडिक्ट कर रही हूं मेक्शूर इस एक्सपेक्टेड कट आफ मेरे जो एनलिसस हैं वो CSI का जो ऑफिशल कट आफ होगा उसके सांथ मैच कर भी सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं यह person to person वारी करता है कि एक इनसान किस तरीके से पेपर को अनलाइज कर रहा है उसको उस पेपर का लेवल कैसा लग रहा है यही सब चीज़ें ध्यान में रखी जाती हैं तो हो सकता है आपने और भी बहुत से टीचर्स के द्वारा expected cut-off की list देखी होंगी तो यह आप लोग की request पे ही में release कर रही हूं तो make sure यह एक expected cut-off है इसको आप final cut-off consider करने की गलती मत कीजेगा इसलिए मैं यहाँ पे disclaimer भी डाल के रखा है यह जो expected cut-off है यह सिर्फ और से paper analysis के basis पे निकाला गया है यह जो है official cut-off के साथ बिल्कुल vary कर सकता है क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ हम एक rough prediction कर रहे हैं ताकि आप एक roughly तरीके से समझ पाओ कि क्या आप cut-off के आसपास भी पहुच रहे हो या नहीं make sure यह जो मैंने numbering डाली है इससे एक दो marks पीछे या आगे भी हो सकता है क्योंकि हम यह एक तरीके से प्रेडिक्ट कर रहे हैं और यह जो cut-off है यह मैंने raw score के basis पे निकाला है because percentile निकालने के लिए जितने data चाहिए वो data I mean किसी person के द्वारा मतलब निकालना it will be a little bit difficult क्योंकि वहाँ पे जो जो data की ज़रुद परती है वो फिलहाल में हमगारे पास नहीं है और ना क्यूंकि percentile जो है individual basis पे देखी जाती है कि आपने student को पीछे छोड़ा कितने student बैठे थे तो total number of student तो है पता चल जाएंगे लेकिन एक person ने एक person से पीछे कितने और student है उससे कम number वाले यह data हमारे पास निंग होगा right और यह हर एक person to person vary करेगा इसलिए percentile में फिलहाल में मेरी लिए cut- difficult इसलिए मैं आपको raw score के form में ही cut-off बता रही हूं कि फिलहाल में आपके पास raw score है यानि आपने 200 में से कितना score किया है out of 200 आपका scoring final कितना हुआ है यह आपके पास फिलहाल में data है तो उसके basis पे आप expect कर सकते हैं कि मतलब कहां पे आप लाई कर रहे हैं तो मैं सबसे पहले म sincere तरीके से त्यारी की है तो बहुत अच्छे से उन questions को बना सकता था और अच्छे से अच्छा number भी score कर सकता था उसके compare में अगर मैं shift 2 को देखूं तो shift 2 में बहुत से unusual questions थे compare to shift 1 उसका level वैसा नहीं था जैसा shift 1 का था shift 1 का paper was like हम जिसे कह सकते हैं बढ़िया paper था लेकिन shift 2 म मुश्किल होगा उसमें बहुत से unpredictable area से भी question आये थे आफी ऐसे questions थे जो out of box भी थे तो अगर overall देखा जाएगा तो obviously shift 1 का paper जो है shift 2 के comparison में थोड़ा सा मतलब एक आप कह सकते हो कि easier side में चला आता है पूरा paper easy नहीं था obviously shift 1 का लेकिन comparative basis पे देखा जाए shift 1 का paper में scoring अच्छी और जादा हो सकती थी compare to shift 2 का paper shift 2 का paper में expected है कि बच्चों की maybe उतना high scoring नहीं होगी मतलब एक average बच्चों को अगर हम लेते हैं तो of course उतना high scoring नहीं हो पाएगा and this is very sure कि हा shift 2 में से भी कोई बहुत अच्छा number लेकर बैठा होगा maybe 140, 145, 150 ऐसा बिल्कुल possible chances है and same case with shift 1 also कि इसमे मैं बात नहीं करूँ मैं on average की बात करूँ कि जाद अर बच्चों के marks कहां पर लाई करने वाले हैं तो यह था मैं राइक क्रॉफ analysis कि मुझे क्या लगता है कि paper का level कैसा था तो उसके basis पे अगर मैं कहती हूं तो आप देख सकते हैं यहां पे, give me a second, okay, तो अगर आप general category को अ मैं में में अपके सकते हो कि आप borderline पे हो मतलब एक ऐसा point जिसमें की chances है कि selection हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है shift 2 का अगर मैं undeserved category को देखती हूं तो what I think like कि evening में जो है 102 से 105 के बीच में जो है cut off जा सकती है next EWS की मैं बात करूँ तो यहां पर मुझे लगता है कि जो cut off है morning shift में वो 100 से 105 तक जा सकता है shift 2 में 95 तो 97 के बीच में लाई कर सकता है OBC के बात करें तो यहां पर shift 1 में जो marks है वो 98 तो 102 के बीच में जो है marks लाई कर सकता है अगर आपके इतने बन रहा है तो आप एक roughly consider कर सकते हैं कि maybe you can qualify Shift 2 की बात करें तो 88 से 93 के बीच में we can expect ST category के लिए it may be between 84 to 88 for the shift 1 and for shift 2 it may be 74 to 78 ST के लिए बात करें तो it can vary from 75 to 79 for the shift 1 and for shift 2 it can vary from 60 to 68 PWD के लिए 55 से लेके 60 के बीच में हो सकता है I mean for shift 1 and shift 2 के लिए 49 से 55 के बीच में हो सकता है अब देखिए जो मैंने दो value लिया है न तो जो starting upper value है वो भी marks हो सकता है इसके बीच के भी marks हो सकते है इसका ending जो marks से वो भी हो सकता है क्योंकि हम यहाँ पे एक interval predict कर रहे है कि कि किस interval के बीच में marks like कर सकते है क्योंकि exact number कि हाँ यही number होगा यह कहना मुश्किल होगा लेकिन कितने number के बीच में like कर सकता है starting या ending क्या हो सकता है वो हम प्रेडिट कर सकते हैं तो यह आप रफ करीके से देख सकते हैं of course ऐसा होगा है बहुत से बच्चे पुछें कि LS का क्या case है मतलब lectureship के लिए कितना होगा between GRF and LS for different category तो यह एक rough estimation है आप अपने according निकाल सकते हैं LS का भी 10 से 12 marks reduce करके हैं तो मैं इम्मीद करते हूँ कि यह video आपके लिए useful रहा होगा do share your views in the comment section आप अपने views share कर सकते हैं अपने marks share कर सकते हैं कि कितने आ रहे हैं और आपके पास कोई doubt हो तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं so thank you so much everyone and keep learning bye